तुमने ये शायद पहले देखा होगा। अब मैं इसे लेकर कठोर रबड़ के टुकड़े पर आघात करता हूँ। यह ध्वनि का निर्माण करता है। इसे स्वरित्र द्विभुज कहते हैं। इन्हें स्वरित्र की भुजाएँ कहते हैं। जब हम स्वरित्र द्विभुज से आघात करते हैं, तब भुजाएँ कंपित होती हैं। भुजाएँ कंपित होते ही पास की हवा भी कंपित होती है। भुजाओं का कंपन हमें कम दिखता है। प्रहार करने के तुरंत बाद हम भुजाओं को पानी में डुबाएँगे। जब हम कंपित स्वरित्र को पानी में डुबोते हैं, पानी बाहर उछलता है। पानी में वो तरंग का निर्माण करता है। क्या तुमने इसके पहले तरंग देखी है? तरंग निर्माण करने के लिए तुमने पानी में पत्थर फेंका होगा, किंतु हम तरंग का वर्णन कैसे करेंगे? क्या तरंगों के विविध आकार होते हैं? तरंग का वर्णन एवं मापन करने के लिए हमें कुछ मानदंडों की व्याख्या करनी होगी। तरंग के पाँच मानदंड हैं, जो उसकी विशेषताएँ भी हैं। वह काल, आवृत्ति, आयाम, तरंग दैर्ध्य और गति। हम इन्हें बारी-बारी से समझेंगे। जैसा कि तुम्हें पता है, स्वरित्र की भुजाएँ कंपित होती हैं। यह गति आसपास की हवा के कणों को हिलाती है। हवा के कण आगे पीछे हिलते हैं। कंपन से निर्माण हुई ऊर्जा हवा के माध्यम से, किंतु हवा के कणों को अपवाहित न करते हुए अपवाहित की जाती है। यदि तुम स्वरित्र के कारण हुए हवा के कणों का आंदोलन प्लॉट करोगे तो एक तरंग जैसा आकार दिखेगा। अब मैं पानी में ये छोटी गेंद डालकर आसान तरंगों का निर्माण करूँगा। गेंद का डालना ऊर्जा के स्थानांतरण का कारण बना और तरंग बनी। एक बार गेंद डालने पर पानी में तरंगों का एक स्पंद तैयार हुआ। अब गेंद की जगह हम ये पानी की बोतल लेंगे और उसमें दो छेद बनाएँगे। ढक्कन को लगाई हुई डोरी से पानी की बूंदें गिरती है। नियमित अंतराल के बाद बूंदें गिरकर तरंग का निर्माण करती है। छिद्र का आकार बदलकर मैं बूंदें गिरने की गति बढ़ा या घटा सकता हूँ।
इसे दृष्टिगोचर करने के लिए हम PHET simulation का उपयोग करेंगे। मैं इस नल को क्लिक करके पानी का बहाव शुरू कर सकता हूं। मैं ऊपर से पानी को देख रहा हूं। मैं तरंग का एक पैटर्न देख सकता हूं। बाजू से यह कैसे दिखेगा? मुझे यहां क्लिक करने दो। हम तरंग के गुण समझने के लिए इसका इस्तेमाल करेंगे। ये पानी की टंकी है। नीला भाग पानी है, ये नल है। हम धीरे से एक बूंद टंकी में छोड़ेंगे। हमें पता है कि ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, न कि पानी के कणों का। हम इस मापदंड का उपयोग पानी के एक बूंद के आंदोलन का आलेख बनाने के लिए करेंगे। यदि मैं एक ही स्पंदन निर्माण करूंगा तो ऊर्जा ऐसे स्थानांतरित होगी। हम इस अकेले पानी के कण का ऊपर का और नीचे का आंदोलन देख सकते हैं। कण नीचे जाता है और अपने मूल स्थान पर वापस आता है। कण ऊपर जाता है और फिर अपने मूल स्थान पर आता है। यह एक संपूर्ण चक्र है। हम इस अक्ष पर समय प्लॉट करेंगे और इस अक्ष पर अपने मूल स्थान से कण जितना दूर गया है वो अंतर प्लॉट करेंगे। पानी के एक कण के लिए ऊपर जाने के लिए, नीचे जाने के लिए और अपने मूल स्थान पर आने के लिए जो समय लगता है उसे काल कहते हैं। इसकी इकाई सेकंड है, उसे टी चिन्ह से दर्शाते हैं। ये एक चक्र को लगने वाला समय है, किंतु एक सेकंड में कण कितने चक्र पूरे करता है? दूसरे शब्दों में हमें जानना है कि ये तरंग चक्र एक बिंदु में कितने आवर्तन करता है। इसे तरंग की आवृत्ति कहते हैं। निश्चित समय में पूरी की जाने वाली चक्रों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं और उसका चिन्ह है F। यदि एक सेकंड में एक कंपन हुआ तो उस कंपन की आवृत्ति एक हर्ट्ज होती है। 40 हर्ट्ज के आवृत्ति का तरंग हर सेकंड में 40 चक्र पूरे करता है। काल को आवृत्ति की तरह न समझे। एक चक्र पूर्ण करने के लिए लगने वाला काल सेकंड की इकाई में मापा जाता है और एक सेकंड में पूरे होने वाले चक्रों की संख्या में आवृत्ति का मापन किया जाता है। यदि तरंग का काल दो सेकंड है तो वह एक चक्र दो सेकंड में पूरा करता है। उसकी आवृत्ति आधी होती है। काल और आवृत्ति संबंधित है, वह एक दूसरे के पूरक हैं। ये एक समीकरण से दिखाया जा सकता है। आवृत्ति बराबर एक छेद समय, यानी F बराबर एक छेद टी।
तरंग का समय जितना अधिक, उतनी ही उसकी आवृत्ति कम होती है। बड़ी आवृत्ति वाली तरंगे एक सेकंड में अधिक चक्र बिठा सकती है, उसका काल कम होगा। हम ये कह सकते हैं कि काल और आवृत्ति एक दूसरे को व्यस्त अनुपातिक है। हम देख सकते हैं कि आवृत्ति के साथ काल कैसे बदलता है। इस आवृत्ति में एक चक्र पूर्ण करने के लिए अधिक समय लगता है। यदि मैं आवृत्ति बढ़ाऊं तो चक्र पूर्ण करने के लिए कम समय लगेगा। सारांश, हमने तरंग के गुणधर्म के बारे में चर्चा की। एक कण को ऊपर जाने के लिए, नीचे आने के लिए और अपने मूल स्थान पर आने के लिए जो समय लगता है उसे काल कहते हैं। उसकी इकाई सेकंड है। उसे टी चिन्ह से दिखाते हैं। निश्चित समय में पूरी की जाने वाली चक्रों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। आवृत्ति का चिन्ह एफ है।